नमस्कार दोस्तों यह जो आप बैश्चनवी डेरी फोर्म में आपका श्वागत है यह जो आप पेड़ देख रहे हैं जामून का पोधा है इसे इंगलिस में ब्लेक बेरी भी कहते हैं जामून के पेड़ के जो पत्ते होते हैं वो पसू के लिभर को मजबूत बनाने में कारगर होते हैं पसू को लिभर प्रोबलम गोबर पतला होना या इसे दस्त भी कहते हैं लूज मोशन भी कह सकते हैं इस रोग में लिभर संबंधी रोग में या जामून के पत्ते रामबान है या रामबान की तरह काम करती है इस जामून के पत्ते से लिभर का प्रोबलम ठीक हो जाता है जामून के पत्ते के अंदर एक एसा इंजाइम पाया जाता है पसू के पतला गोबर या दस्त को ठीक कर देता है इसके साथ ही जो पत्ते के अंदर मिंजाइम होता है उस सरीर में पसू के सरीर में एक पाचेकरस का निर्मान करता है पैदा करता है उस पाचेकरस से लिवर एक्टिव हो जाता है और पसु को कुछ भी खाने से बहुत अच्छे तरह से पचने लगता है जिसके बज़ा से पसु का सरीर ये स्वास्त में बहुत ज़्यादा सुधार ये मजबूती बनी रहती है अगर पसु को खिलाना है तो इसे पंदरह दिनों में या दस दिनों में सुबह और साम दो बार दे जिससे पसु को आप हरे चारे में मिलाके भी दे सकते हैं या नहीं सीधे तोर के इस पत्ते को तोड़ करके एक मुठी पत्ता आप सुबह और साम पंदरह दिनों के अंतराल पर गाय या भैस को खिला सकते हैं जिससे गाय और भैस को कईक बिमारियों से सुरच्छा प्रदान करेगा इसे खिलाने से पेट की पत्तरी की समस्या भी खत्म हो जाती है और आख की रोशनी में भी यह सांदार रिकभर या मजबुती परदान करता है बहुत बहुत धन्यवाद बैशने भी और गेनिक डेली फूम